आशिया के सबसे बड़ी सब्जिमंडी नाम से जाननी वाली एपीम्सी कलम्ना मार्केट प्रशासन की गैर जिम्यदार कारी की वजों से कई किसानों का हजारों का नुक्सान हो रहा है यह आरोप लगाती वे यवासिना जिलादिक शियर शरत सरोदे ने एपीम्सी प्रशासन के विरुद में आंदू लिंग किया कलम्ना एपीम्सी का गेट नंबर पाज कई बार निवेदन देकर भी शुरू नहीं हो रहा है इस वजह से परिसर में बड़ा जाम लगता है किसान रात तीन बचेपी मंडी में आते है तो उन्हें मंडी में प्रवेश करने पाच बच चाते है इस वजह से किसानों के उपच को भाव नहीं मिलता है और उन्ने कम दामों में माल बेशना परता है इसके विरोप में बार बार आवाज उठाने के बार भी नाय नहीं मिल पा रहा है जिस वजा से आखिरकार यवासिनाज जिल्ला प्रमुग शरत सरुदेनी आंदोलंकिया पाजी मंडी वाले गाड़ा कुटुन आननार केदार साहभान ना बोलोला मदन केदार आनना चान अंतर बागडेन ना बोलोला त्याननी काम दिले तना कते गेट लवकर आत लवकर पोड़ा परंत तुमारा सुरू कराईचा है आमें चे कास्तकार आनि अर्तिया बंदू फार उंलाश नी इतना केले त्यानना मिटाई चार ली पन त्या मिटाई चा त्याननी मान धेवलेला नाई ट्यांना माज़ा मत यहाए का C2 यह कास्टकाराचा विशेई सोचावे विचार करावे अर्तियाज बंदू चा विशे विचार करावे कारन की आज तुम्ही करोड़े चे प्रापर्टे बनुन धेवले ले आए एपीमसी चे आथ मदे किती द्यूसा बासना इतके मोठा प्रमाना दोंशे अरिस्चे तीन शे दुकाना बनुन धेवले ले ले तुम्ही कोट्टन शी रुपे एपीमसी चे लागले ले ले आए ते इस विचे पर कई बार निवेदन देखर भी प्रशासन की ओर से कोई कदम नहीं उटाया गया है बरहाँ शिवसिना के इस आंदुलंग का क्या नतिजान निकलता है या देखना खास होगा कैमरा परसन राजकुमार महोड के साथ प्रकाश शुंकलवार की रिपोर्ट झाल